स्री सरस्वतेन महा वानी परंपरा के पुनीत आयोजन में हमारे साथ उपस्तित महराष्ट के राजपाल स्री भगत सिंकोश्यारी जी, महराष्ट विधान सभा प्रतिपक्ष के नेता स्री देवेंदर फड़न्विश जी, महराष्ट सरकार में मंत्री श्री सुभाद देशाई जी, आदेनिय उशाजी, आशाजी, आदेनात मंगेशकर जी, मास्टर दिनानात, स्मृति प्रतिष्टान के सभी सदस्यगान, संगीत और कड़ा जगत के सभी विशिष्ट साथियों, अन्य सभी महरभाव, देवी और सज्यनों, इस महत्वपुन आयोजन में, आदेनिय रदेनात मंगेशकर जी को भी आना था, लेकिन जैसे अभी आदेनात जी ने बताया, तब यह ठीक नहीं होने के वज़े से, वो यहां नहीं आ पाए, मैं उनके जल्द स्वस्त होने की कामना करता हूँ, साथियों, मैं आपने आपको बहुत उपयुक्त यहां नहीं है, अनुभो कर रहा हूँ, क्योंकि संगीत जैसे गहन विशय का जानकार तो मैं बिल्कुल नहीं हूँ, लेकिन सांस्कृतिक बहुत से मैं यह मैसूस करता हूँ, कि संगीत एक साधना भी है और भावना भी है, जो अव्यक्त को व्यक्त कर दें, वो शब्द है, जो व्यक्त में उर्जा का, चेतना का संचार कर दें, वो नाध है, और जो चेतन में भाव और भावना भर दें, उसे सुरुष्ट्री और सम्वेदना की परकाष्ट तक पहुंचा दें, वो संगीत है, आप निस्पुरू बैठे हो, लेकिन संगीत का एक स्वार आपके आँखों से आंसु की धारा बहा देता है, यह सामर्थ होता है, लेकिन संगीत का स्वार आपको वैराग्य का बोध करा सकता है, संगीत से आपमें विर्रस भरता है, संगीत मात्रुत्व और मम्ता की अनुभूती करवा सकता है, संगीत आपको राष्ट भक्ती और करतव्य बोध के सीखर पर पहुंचा सकता है, हम सब सोभाईजय साली हैं कि हमने संगीत की इस सामर्थ को, इस शक्ती को लता दीदी के रूप में साक्षा देखा है, हमें अपनी आँखों से उनके दर्शन करने का सौभागी मिला है, और मंगेश का परिवार पीडी दर पीडी ही इस यग्य में अपनी आहुती देता रहा है, और मेरे के लिए तो ये अनुभाव और भी कहीं बढ़कर रहा है, अभी कुछ सुर्खियां हरिजजी ने बता दी, लिकिन मैं सोच रहा था कि दीदी से मेरा नाता कब से कितना पुराना है, तो दूर जाते जाते याद आ रहा था कि शाहिद चार साड़े चार दसक हुए होंगे, सुधिर फड़के जी ने मुझे परिच्चे करवाया था, और तब से लेकर के आज तक इस परिवार के साथ, अपांगर्स ने अंगिनत कटना है, मेरे जीवन का हिस्सा बन गई, मेरे लिए लता दिदी सूर सामरागी के साथ साथ, और जिसको कहते हूँ में जी गर्वन भोता है, वो मेरी बड़ी बहन थी, पीडियों को प्रेम और भावना का उपहार देने वाली लता दिदी, उनकी तरफ से एक बड़ी बहन जैसा अपार प्रेम मिला है, मैं समझता हूँ इससे बड़ा जीवन का सोभाग्य क्या हो सकता है, शायद भहुत दसकों के बाद ये पहला राखी का तिवार जब आएगा, दिदी नहीं होगी, सामान्य तोर पर, किसी सम्मान समहरों में जाने का, और जब अभी हरिज जी भी बता रहेते हैं, कोई सन्मान ग्रहन करना, मैं थोड़ा उन पिशे में दूरी रहा हूँ, मैं अपने आपको एड़्जस नहीं कर पाता हूँ, लेकिन पुरसकार जब लता दिदी जैसी बड़ी बहन के नाम से हो, तो यह मेरे लिए उनके अपनत्व और मंगेशकर परिवार का मुझ पर जो हक है, उसके कारण मेरा यहां आना एक प्रकारद मेरा दाइत्व बन जाता है, और यह उस प्यार का प्रतीक है, और जब आजिना जी का संदेश आया, मैंने मेरे क्या कारकम है, मैं कितना भीजी हूँ, कुछ पोचा नहीं, मैंने का भाया, पहले हां कर दो, मना करना मेरे लिए मुंकी नहीं नहीं, मैं इस पुरसकार को सभी देश वाच्चों के लिए समर्पित करता हूँ, जिस तरह लतादीदी जन जन की थी, उसी तरह उनके नाम से मुझे दिया गया एपुरसकार भी जन जन का है, लतादीदी से अक्सर मेरी बात्चीत होती रहती थी, वो खुद से भी अपने संदेश और आसिरवाद भेगती रहती थी, उनकी एक बात, शायद हम सब को काम आ सकती हैं, जिसे मैं भूल नहीं सकता हूँ, मैं उनको बहुत आदर करता था, लेकिन वो क्या कहती थी, वो हमेशा कहती थी, मनुश्य अपनी उम्र से नहीं, अपने कार्य से बड़ा होता है, जो देश के लिए जितना करे, वो उतना ही बड़ा है, सफलता के सिखर पर ऐसी सोच से व्यक्ति की महानता, उसका हमें एहसास होता है, लता दिदी उम्र से भी बड़ी थी, और कर्म से भी बड़ी थी, हम सभी ने जितना समय लता दिदी के साथ गोजा रहा है, हम सब जानते हैं, कि वो सरलता की प्रतिमूर्थी थी, लता दिदी ने संगीत में वो स्थान हासिल किया, कि लोग उन्हें माज सरस्वती का प्रतिरूप बाहनते थे, उनकी आवाज में करीब असी सालों तक संगीत जगत पर अपनी छाप छोड़ी थी, ग्रामोफोन से सुरू करें, तो ग्रामोफोन से कैसे, फिर सीडी, फिर डिवीडी, फिर पेंडराईव, ऑनलाइन विजिक और एप्स तक, संगीत और दुनिया की कितनी बड़ी यात्रा लताजी के साथ साथ ताय हुई है, सिनेमा की चार-पाँच पीडियों को उन्होंने अपनी आवाद दी, भारत रत्न जसा सर्वोच सन्मान उन्हें देश ने दिया और देश गवर्णान्वित हुआ, पुरा विश्व उन्हें सुर समराग ने मानता था, लेकिन वो खुद को सुरों की सामरागी नहीं, बल्कि साधी का मानती थी, और यह हमने कितने ही लोगों से सुना है, कि वो जब भी किसी में गाने के रिकॉर्डिंग के लिए जाती थी, तो चपले बहार उतार देती थी, संगीत की साधना और इस्वर की साधना उनके लिए एक ही था, साथियो, आदी संकर के अद्वेट के सिध्धान को हम लोग सुनने समझने की कोशिश करें, तो कभी-कभी उलजन में भी पढ़ जाते हैं, लेकिन बहुकर जब आदी संकर के अद्वेट के सिध्धान की तरफ सोचने की कोशिश करता हूँ, तो अगर उसको सरल सब्दों में मुझे कहना है उस अद्वेत के सद्धान को इश्वर का उच्चारन भी इश्वर का उच्चारन भी स्वर के बिना अधूरा है इश्वर में स्वर समाहित है जहां स्वर है बहीं पुर्णता है संगीत हमारे रदे पर हमारे अंतरमन पर असर डालता है अगर उसका उद्गम लताजी जैसा पवित्र हो तो वह पवित्रता और भाव भी उस संगीत में घूल जाते है उनके व्यक्तित्व का हिस्सा हम सब के लिए और खास कर यूआ पीडी के लिए एक प्रेड़ा है साथियों लताजी की ससरीर यात्रा एक ऐसे समय में पूरी हुई जब हमारा देश अपनी आज़ादी का अमरित महोत्सों मना रहा है उन्होंने आज़ादी के पहले से भारत को आवाज दी और इस 75 सालों के देश की आत्रा उनके सूरों से जुड़ी रही इस पुरसकार से लताजी के पताजी दिनानात मंगेशकर जी का नाम भी जुड़ा है मंगेशकर परिवार का देश के लिए जो योगदान रहा है उसके लिए हम सभी देशवासी उनके रणी है संगीत के साथ साथ राष्ट भक्ति की जो चेतना लतादीदी के भीतर थी उसका अस्रोत उनके पताजी ही थे आजहादी की लडाई के दौरान शिमला में ब्रिटीस वाइरस के वैसरा के कारकम में दिनानाज जी ने वीर सावरकर का लिखा गीत गया था ब्रिटीस वाइरस राष्ट के सामने ये दिनानाज जी ही कर सकते हैं और युजू कुप कर सकते हैं और उसकी थीम पर प्रदर्शन भी किया था और वीर सावरकर जी ने ये गीत अंग्रेजी हकुमत को चुनावती देते हुए लिखा था ये साहस ये देशवक्ती दिनानाज जी ने अपने परिवार को विरासत में दी थी लताजी ने संभवत हा कहीं एक बार बताया था कि पहले वो समाज सेबा के ही ख्षेत्र में जाना चाहती थी लताजी ने संभवत को अपनी आराधना बनाया लेकिन राष्ट प्रेम और राष्ट सेवा उनके गीतों के जरिये भी प्रेरणब पाती गई चत्रपती सीवाजी महाराज पर वीर सावर जी का लिखा गीत हिंदू नर्सिमा हो या समर्थ गुरु रामदाजी के पद हो लताजी ने सीव कल्याण राजा की रिकॉर्डिंग के जरिये उन्हें अमर कर दिया आए मेरे बतन के लोगों और जयहिंद की सेना यह वो भाव पंक्तिया हैं जो देश के जन-जन की जुबाँ पर अमर कर दी उनके जीवन से जुड़े से कितने ही पक्षे हैं लतादीदी और उनके परिवार के योगदान को भी अमरित महुत्सों में हम जन-जन तक लेकर जाएं यह हमारा कर्तब भी है साथियों आदेश एक भारत स्वेश्ट भारत के आत्म उश्वास के साथ आगे बढ़ रहा है लताजी एक भारत स्वेश्ट भारत की मधूर प्रस्तूती की तरह थी आप देखिए उन्होंने देश की तीस से जानदा भाषाओं में हजारों गीत गाए हिंदी हो, मराटी हो, संस्क्रित हो या दूसरी भारतिय भाषा है लताजी का स्वर वैसा ही हर भाषा में गुला हुआ है वो हर राज्य हर खेत्र में लोगों के मन में समाई हुई है भारतियता के साथ संगीत कैसे अमर हो सकता है ये उन्होंने जी करके दिखाया है उन्होंने भगवद गीता का भी सस्वर पाठ किया और तुलसी, मिरा, संत ग्यानेश्वर और नर्सी महता के गीतों को भी सबाज के मन मस्तिस्क में घोला रामचरीत मानस की चुपाईया से लेकर बापू के प्रिय भजन वैस्न भजन तो तेने रेकाई है तब सब कुछ लताजी के आवाज से पुनर्जिवित हो गए उन्होंने तिरुपति देवस्थानम के लिए गीतों और मंत्रों का एक सेट रेकॉर्ड किया था जो आज भी हर सुवें वह बत्ता है यानि संस्कृति से लेकर के आस्था तक पूरब से लेकर के पस्चिम तक उत्तर से दक्षिन तक लताजी के सुरों के पुरे देश को एक सूत्र में पिरुणों का काम किया दुनिया में भी वो हमारे भारत की सांस्कृतिक राज़दूत थी वैसा ही उनका व्यक्तिक जीवन भी था पूरे में उन्होंने अपनी कमाई और मित्रों के सयोग से मास्टर दिनानात मंगेश कर हस्पिटल बनवाया जो आज भी गरीबों की सेवा कर रहा है और देश में शाहिद बहुत कम लोगों के सकता ये चर्चा पहुंची होगी कोरोना कालखन में देश की जो इनी चुनी अपस्पताले जिन्होंने सरवाधिक गरीबों के लिए काम किया उसमें पूने की मंगेश कर अस्पताल का नाम है साथियों आज आज़ादी के अमरत महुत्सों में देश अपने अतीत को याद कर रहा है और देश बविश्च के लिए नए संकल्प ले रहा है हम दुनिया के सबसे बड़े स्टार्ट अप इको सिस्टिम में से एक है आज भारत हर शेत्र में आत्म निर्वर मनने की और आगे बढ़ रहा है विकास की ये यात्रा हमारे संकल्पों का हिस्सा है लेकिन विकास को लेकर भारत की मौलिक द्रस्टी हमेशन लग रही है हमारे लिए विकास का अर्थ है सबका साथ, सबका विकास, सबका विस्मास और सबका प्रयास सबके साथ और सबके लिए विकास के इस भाव में वसुधे उक्रुम कम की भावना भी शामील है पूरे वीश्व का विकास, पूरी मानवता का खल्यान ये केवल भवतिक सामर्त से हासिल नहीं किया जा सकता इसके लिए जरूरी होते हैं मानिवी ये मुल्य, इसके लिए जरूरी होती हैं अध्यात्मिक चेतना इसलिए आज भारत दुनिया को योग और अईरुवेट से लेकर परियावरान रक्षा जैसे विशेव पर दिशा दे रहा है मैं मानता हूँ भारत के इस योगदान का एक हैम हिस्सा हमारा भारत ये संगीत भी है ये जिम्मेदारी आपके हाथ हो में है हम अपनी सिविरासत को उनी मुल्यों के साथ जिवन्त रखे और आगे बढ़ाएं और विश्वशान्ती का एक माध्यम बनाएं ये हम सब की जिम्मेदारी है मुझे पुरा विश्वास है संगीत जगत से जुड़े आप सभी लोग इस जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे और एक नए भारत को दिशा देंगे इसी विश्वास के साथ मैं आप सभी का रुदे से धन्यवाद करता हूँ मंगेश्वर परिवार का भी मैं रुदे से धन्यवाद करता हूँ कि आपने दीजी के नाम से इस प्रथम पुरसकार के लिए मुझे चुना लेकिन हरीश्जी जब सम्मान पत्र पढ़ रहे थे तो मैं सोच रहा था कि मुझे जब कई बार पढ़ना पढ़ेगा और पढ़कर कि मुझे नोट बनानी पढ़ेगी कि अभी मुझे इस में से कितना कितना पाना बाकी है अभी मेरे में कितनी कितनी कमिया है उसको पूरा मैं कैसे करूँ दीदी के आशिरवात से और मंगेश के परिवार के प्यार से मुझे में जो कमिया है उन कमियों को आज मुझे सम्मान पत्र के द्वारे प्रस्तुत किया है मैं उन कम्यों को पूरा करने का प्रयास करूंगा बहुत बहुत धन्यवार नमस्कार